हलो फ्रेंड्स आज मैं दूधी का सूक बनाने जा रही हूँ यह को दूधी है फुधी ना है धनिया है टोमेटो है अध्रक और लिम्बू और उपर हम स्प्राउटेड मूग भी डालेंगे फ्रेंड्स तो अभी मैंने दूधी को दूध के काट लिया धनिया फुधी ना काट लिया है और अध्रक अभी यह सबको मैं मिक्सर में पीशती हूँ तो अभी मेरा एक सिक्रेट इंग्रीडियंट से कच्छी वर्या ली उसका सूप में बहुत अच्छा स्मेल आता है ते हूं पेर दूधी टोमेटो और यह मैने अध्रक और यह फुदीना और धनिया को अच्छा सा धो लिया है यह मैने पीस लिया अभी मैं उसमें थोड़ा पानी डाल के च्छान के बताती हूं Prints तो यह देखो अभी मैंने चान के लिया mixer में paste के अभी मैं इसे guest में रखते हूँ Prints तो देखो अभी मैंने उबालने रखा है सूप को अभी इसमें काला मरी पा 수가 सप जब है जीरू पाउडर और यह संचर पाउडर और ब्लेक सॉल्ट यह सब डालना है, दिखो यह महीने इसमें निकाल के रखा है, अबे उसे थोड़ा उबलने देना है, दुधी, दुधी में बहुत विटामिन होते है, मिनरल्स होता है, 96% वोटर होता है उसमें, सोडियम, कोटेशियम, फाइबर, बहुत सारे विटामिन है, और यह दुधी का सुप भी के हम लोग 2-3 गंटे तक कुछ नहीं खाया तो भी अच्छा सा पेट भर के रहता है, तो उसमें मैं थोड़ा स्प्राउटेड मूब भी डालती हूं लास्ट में, तो और अच्छा सा पेट भर जाता है, और अभी अमें पसंदे तो टोस बिस्किट का भी पीसिस करके डाला तो जैसे और टोमेटो सुप में डालते हैं, वैसे भी डालके खा सकते हैं, देखो थोड़ा घाड़ा होने देना है, बहुत लोग क्या करते हैं, कुकर में ही सिटी लगा देते हैं, दूधी और टोमेटो की, तो वो टेस्ट और ये टेस्ट बहुत परक लगता है, मुझे ये टेस्ट अच्छा लगता है, हम लोग बहुत बार बनाते हैं, मैं बहुत बार बनाते हूं ये दूधी का सूप, चो मुझे बहुत अच्छा लगता है, और विटामिन भी मिलते है वो benefit भी है, देखा अभी हो गया है, अभी इसमें कोई लोग butter भी डालते हैं उपर से, लेकिन हम health wise लेते हैं तो butter की ज़रुरत नहीं है, ऐसे ही ये बहुत testy है, अभी हो गया, अभी में थोड़ा लिंबू का रष डालते हूं इसमें, बहुत ज्यादा भी नहीं, थोड़ा टोमेटा भी डाला था ना, ज्यादा खटा भी नहीं होना चाहिए, अभी ये देखाए, क्वाटी में मूग लिया, sprouted मूग, और उसमें ये में दूधी का सूप बहुत अच्छा बनता है, में तो इसमें, बहुत विटामिन मिलते हैं हमें थैंक्यू फोर वाचिंग, लाइक करो, सब्सक्राइब करो